साथियों, 23 अगस्त को UPPSC Computer assistant का एग्ज़ाम हुआ था, जिसमें आपके 25 क्वेश्चंस Computer के पूछे गए थे और ये क्वेश्चंस O Level के जो सिलेबस होता है उसके लेवल के होते हैं। आपको मालूम होना चाहिए कि जो UPPSC Computer assistant का एग्ज़ाम होता है, जो वैकेंसीज आती हैं, उसमें टेन प्लस टू यानी कि इंटर पास होना चाहिए और साथ ही साथ आपके पास O Level का सर्टिफिकेट होना चाहिए। अगर आपके पास ये दोनों एलिजिबिलिटी हैं तो आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। सो आइए बिना किसी देरी के इस video को शुरू करते हैं और देखते हैं कि कौन-कौन से क्वेश्चन पूछे गए थे Computer के। ठीक है, तो पहला क्वेश्चन ये रहा कि निम्नलिखित में से कौन एक फिल्टर कमांड नहीं है? सॉल्ट, ग्रेप, कैट या फिर इनमें से कोई नहीं। तो ध्यान दीजिए, जो आपकी कैट है, जो कैट है ये एक फिल्टर कमांड नहीं है, यानी कि option number C is the correct answer. Question number next, real time sharing control करने के लिए उपयोग किया जाता है। जो आपका रियल टाइम शेयरिंग कंट्रोल होता है उसके लिए क्या यूज़ किया जाता है? तार्किक प्रणाली, भौतिक प्रणाली, ए और बी दोनों या फिर इनमें से कोई नहीं। तो बिल्कुल सही है, फिजिकल सिस्टम और लॉजिकल सिस्टम दोनों ही यूज़ किए जाते हैं रियल टाइम शेयरिंग कंट्रोल में, यानी कि option number C is the correct answer. Guys, जो आपका क्वेश्चन पेपर है वो इंग्लिश और हिंदी दोनों में आता है। एक ही टाइम पर इंग्लिश और हिंदी दोनों को क्वेश्चन दिखाना पाना मुश्किल रहता है। Question number next, operating system एक, जो ऑपरेटिंग सिस्टम है वो क्या है? एक हार्डवेयर है, एक सिस्टम सॉफ्टवेयर है, या फिर एक नेटवर्किंग डिवाइस है, या फिर फर्मवेयर है। तो बिल्कुल सही है, जो आपका ऑपरेटिंग सिस्टम है, चाहे वो आपका विंडो हो, लिनक्स हो, यूनिक्स हो, उबंटू हो, मैक ओएस हो, एंड्रॉयड हो, ये आपके सारे के सारे सिस्टम सॉफ्टवेयर होते हैं। तो इसमें क्या रहेगा? Option number B, system software is the correct answer. Next, Windows operating system आधारित है। जो आपका विंडो ऑपरेटिंग सिस्टम है वो किस पर आधारित है? पैरेलल प्रोसेसिंग पे, टाइम शेयरिंग पे, बैच प्रोसेसिंग पे या फिर मल्टीटास्किंग पे। तो बिल्कुल सही है, जो आपका विंडो है, जो आपका विंडो है जिसे माइक्रोसॉफ्ट के द्वारा डेवलप किया गया है, ये मल्टीटास्किंग पर आधारित है, जबकि जो आपका यूनिक्स है वो एक टाइम शेयरिंग ऑपरेटिंग सिस्टम है। तो ये आपको ध्यान रखना है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, यूनिक्स में कौन सा प्रोग्रामिंग टूल है? वो कौन सा टूल है जो कि यूनिक्स में एग्जिस्ट करता है? लिंट, कर्नल, सी सेल या फिर इनमें से कोई नहीं। तो बिल्कुल सही है, जो आपका सी सेल है, जी सी सी है, मेक है एंड आपका एक होता है जीएलपी, हाँ जीएलपी, और एक आपका होता है ईमैक। ये आपके सारे के सारे programming tool Unix operating system में एग्जिस्ट करते हैं। तो इसमें क्या जाएगा? Option number C, C shell is the correct answer. Next question, integer की स्टोरेज रेंज है। अगर आपने सी लैंग्वेज पढ़ी होगी तो उसमें आपका होता है इंट डेटा टाइप, तो उसकी रेंज क्या होती है? जीरो से लेकर दो सौ छप्पन, माइनस बत्तीस सात सौ अड़सठ से प्लस बत्तीस सात सौ सड़सठ, पैंसठ पाँच सौ छत्तीस से पैंसठ पाँच सौ छत्तीस, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो बिल्कुल सही है, जो आपका डेटा टाइप होता है इंटीजर, उसकी रेंज होती है माइनस बत्तीस सात सौ अड़सठ से लेकर प्लस का बत्तीस सात सौ सड़सठ। तो इसमें क्या रहेगा? Option number B is the correct answer. Next, C plus plus में कौन सा ऑपरेटर टर्नरी ऑपरेटर है? Logical operator, conditional operator, assignment या फिर रिलेशनल। तो बिल्कुल सही है, चाहे वो आपकी सी लैंग्वेज हो, जावा स्क्रिप्ट हो, सी प्लस प्लस हो, इन तीनों में ही आपका एक टर्नरी ऑपरेटर होता है। इसमें आपका क्वेश्चन मार्क और कॉलन, इसका जो कॉम्बिनेशन होता है ये आपका एक टर्नरी ऑपरेटर होता है, जो कि एक कंडीशनल स्टेटमेंट होता है। जब भी बात आती है कंडीशन की तो उस केस में हम लोग यहाँ पर इसका यूज़ करते हैं। तो इसमें क्या जाएगा? Option number B, conditional conditional operator. Question number next, निम्न में से कौन ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है? इनमें से ऐसा कौन सा ऑप्शन है जो कि एक ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है? गाइस, अगर आप लोगों को किसी भी क्वेश्चन का आंसर मालूम है तो आप इसे कमेंट करते रहिए, इससे आपकी प्रैक्टिस होती रहेगी। तो ध्यान दीजिए, जो आपका एम एस वर्ड है, जो एम एस वर्ड है ये आपका एक ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है। जो आपका एम एस वर्ड है ये एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है, जिसकी हेल्प से हम लोग कोई भी डॉक्यूमेंट या कोई रिज्यूम वगैरह प्रिपेयर कर सकते हैं। और ये आपका एम एस ऑफिस यानी कि माइक्रोसॉफ्ट के द्वारा इसको डेवलप किया गया, तो ये आपको ध्यान रखना है। Question number next and that is seventy one, C plus plus में फंक्शंस ओवरलोडिंग की जाती है कंपाइल टाइम में, रन टाइम में, लिंकिंग टाइम में या फिर इनमें से कोई नहीं। तो बिल्कुल सही है, जो आपका सी प्लस प्लस फंक्शन होता है जो इसमें ओवरलोडिंग होती है वो आपकी कंपाइल टाइम में होती है, यानी कि option number A is the correct answer. Next, B C C का मतलब ईमेल में होता है। ईमेल का जो ईमेल के टर्म में बी सी सी का फुल फॉर्म क्या होता है? Black carbon copy, blue carbon copy, blind carbon copy, word carbon copy. तो ध्यान दीजिए, एक आपका होता है बी सी सी, एक आपका होता है सी सी, यानी कि कार्बन कॉपी और बी सी सी का फुल फॉर्म होता है ब्लाइंड कार्बन कॉपी। तो ये आपको ध्यान रखना है। जबकि जो आपका ईमेल होता है इसका फुल फॉर्म होता है इलेक्ट्रॉनिक मेल। आपको बताना है कि जो ईमेल है ये किसके द्वारा इन्वेंट किया गया था, या हम बोल सकते हैं डेवलप किया गया था। इन्वेंट नहीं बोलेंगे इसको, हम बोलेंगे किसके द्वारा डेवलप किया गया था। तो आपको इसका आंसर कमेंट करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इंटरनेट पर कोई Computer इससे पहचाना जाता है, यानी कि जो इंटरनेट पर Computer होते हैं उनको किसके द्वारा आइडेंटिफाई किया जाता है? ईमेल पता, स्ट्रीट पता, आईपी पता या फिर इनमें से कोई नहीं। तो बिल्कुल सही है, जो आपका आईपी एड्रेस होता है जिसकी हेल्प से इंटरनेट पर किसी Computer की पहचान होती है, तो इसमें क्या जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, आईपी का फुल फॉर्म होता है इंटरनेट प्रोटोकॉल, तो ये आपको ध्यान रखना है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, उपभोक्ता के द्वारा किसी वेब पृष्ठ को वेबसाइट पर देखने के लिए उसका पता यहाँ एंटर करना होता है। यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर पर, ईमेल पते पर, डाकी डाकीय पते पर, ठीक है, या फिर एम ए सी पते पर। तो ध्यान दीजिए, जो भी आप लोगों का कोई भी रिसोर्स हो, चाहे वो आपका पिक्चर हो, वेब पेज हो या कोई ऑडियो सॉन्ग हो या वीडियो सॉन्ग हो, जो भी कंटेंट वेब पर अवेलेबल है उसका एक यूनिक एड्रेस होता है जिसको हम बोलते हैं यू आर एल, यानी कि यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर, और यू, यू आर एल को ही हम लोग वेब एड्रेस के नाम से भी जानते हैं। तो ये आपको ध्यान रखना है। तो इसमें क्या जाएगा? Option number A U R L पर। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, कुकीज़ कहाँ स्टोर होती है? सर्वर पर, क्लाइंट पर, सुपर Computer पर या फिर नेटवर्क पर। तो ध्यान दीजिए, जो आपकी कुकी होती है वो क्लाइंट Computer पर स्टोर होती है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी क्लाइंट पर is the correct answer. Question number next, कौन सा मालवेयर का प्रकार है? इनमें से कौन सा एक टर्म है जो कि एक मालवेयर है? कैटरपिलर्स, वॉर्म्स, लायंस या फिर हॉर्सेस। तो बिल्कुल सही है, जो आपका वॉर्म है, जो वॉर्म है ये एक प्रकार का मालवेयर होता है, जबकि जो लायंस होता है ये तो आपके शेर हो गए। हॉर्सेस यहाँ पे गलत दिया गया है क्योंकि ट्रोजन हॉर्स होता है ना कि हॉर्स होता है, हॉर्स मीन्स होता है घोड़ा। तो ये आपके सी और डी तो ऐसे भी नहीं होंगे, तो इसमें क्या जाएगा? Option number B worm is the correct answer. Next, इनमें से कौन सा स्टैंड अलोन प्रोग्राम नहीं है? इनमें से ऐसा कौन सा प्रोग्राम है जो कि स्टैंड अलोन प्रोग्राम नहीं है? ट्रोजन, वायरस, वॉर्म या फिर स्पाईवेयर। तो बिल्कुल सही है, जो आपके वायरस होते हैं, जो वायरस होते हैं ये एक स्टैंड अलोन प्रोग्राम होते हैं, प्रोग्राम मतलब नहीं है। कहने का मीन्स ये है कि जो आपका ट्रोजन है, वॉर्म है, स्पाईवेयर है, इनको किसी अन्य एक्सटर्नल मॉड्यूल की या हम बोल सकते हैं लाइब्रेरी फंक्शन की आवश्यकता नहीं होती है सिस्टम में एग्जीक्यूट करने के लिए। तो इसमें क्या जाएगा? Option number C virus is the correct answer, क्योंकि जो वायरस है वो एक स्टैंड अलोन प्रोग्राम नहीं है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, Computer में वायरस का प्रवेश किन किन माध्यमों से हो सकता है? चित्रों द्वारा, ऑडियो वीडियो फाइल्स द्वारा, डाउनलोड द्वारा या फिर उपयुक्त सभी द्वारा। तो बिल्कुल सही है, जो Computer वायरस होता है, जो Computer में वायरस है वो आपका पिक्चर द्वारा, ऑडियो वीडियो क्लिप द्वारा, डाउनलोडिंग द्वारा, यानी कि आपके तीनों ही प्रकार से आपके सिस्टम में प्रवेश कर सकता है, एंटर कर सकता है, यानी कि option number D is the correct answer. Question number next, पहला Computer वायरस का क्या नाम है? और ये क्वेश्चंस भी अलग अलग एग्जाम्स में कई बार आया है, तो आपको ये मालूम होना चाहिए कि जो पहला Computer वायरस था उसका नाम था क्रीपर। ध्यान दीजिए, जो पहला Computer वायरस था उसका नाम था क्रीपर, लेकिन जो पहला Computer एंटीवायरस था उसका नाम था रीपर। तो जो क्रीपर है वो पहला वायरस है, जबकि जो रीपर है वो पहला एंटीवायरस है। तो ये आपको ध्यान रखना है और दोनों क्वेश्चन भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम्स के लिए, अगर उसमें Computer क्वेश्चन आता है तो। Question number next, spelling tool को टूल बार पर रखा गया है। जो स्पेलिंग टूल है उसे किस टूल बार में रखा गया है? तो उसे रखा गया है स्टैंडर्ड टूल बार में, जो कि रिव्यू टैब के अंदर आपको मिलेगा। तो इसमें क्या जाएगा? Option number A standard is the correct answer. Next, page number दस्तावेज में कहाँ पर निविष्ट किया जा सकता है? कि जो आपका पेज नंबर होता है, आपने कोई बुक पढ़ी होगी या कोई डॉक्यूमेंट आपने देखा होगा तो उसमें पेज नंबर होते हैं। तो जो पेज नंबर होते हैं उसको हम लोग किस किस जगह पर प्रेजेंट कर सकते हैं? हेडर पे, फुटर पे, या फिर हेडर और फुटर दोनों पे, या फिर किसी में भी नहीं। तो ध्यान दीजिए, फॉर एग्जांपल ये आपका कोई डॉक्यूमेंट है यानी कोई पेज है, तो इसमें आपका ऊपर होता है हेडर और नीचे होता है फुटर। तो आपने कभी-कभी ऐसे डॉक्यूमेंट देखे होंगे, ऐसे ऐसी बुक्स देखी होंगी जिसमें किसी किसी में जो पेज नंबर होता है वो ऊपर लिखा होता है और किसी किसी में पेज नंबर नीचे लिखा होता है। तो कहने का मीन्स ये है कि जो पेज नंबर होता है उसे हम लोग अपने डॉक्यूमेंट में या तो हेडर में या फिर फुटर में, यानी कि दोनों जगह पर ही डिस्प्ले कर सकते हैं, इंसर्ट कर सकते हैं, यानी कि option number C, A and B दोनों इसमें सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, इनमें से कौन सा कमांड कथन को अंडरलाइन करने के लिए एम एस वर्ड में प्रयोग करते हैं? अंडरलाइन, you, आई या फिर पी। तो यहाँ पर बात आई है एम एस वर्ड में अंडरलाइन करने की, यानी कि आपके पास कोई टेक्स्ट है, आप उसमें अंडरलाइन करना चाहते हैं, तो इसके लिए आपको यहाँ पर अंडरस्कोर, जिसको हम बोलते हैं ना, ये आपका अंडरस्कोर बोल सकते हैं, हम बोल सकते हैं अंडरलाइन, या हम बोल सकते हैं अंडर डैश, यानी कि ऑप्शन नंबर बी, यू के नीचे अंडरलाइन, ये आपका कमांड सही हो जाएगी। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, निम्न में से कौन सा एक ग्राफिकल पैकेज है? Corel Draw, M S Excel, M S Word या फिर इनमें से कोई नहीं। तो ध्यान दीजिए, जो आपका एम एस एक्सेल है इसको हम लोग स्प्रेडशीट के नाम से जानते हैं, और जो एम एस वर्ड है इसे हम लोग वर्ड डॉक्यूमेंट कहते हैं, ठीक है। जबकि जो आपका कोरल ड्रॉ है इसकी हेल्प से हम लोग ग्राफिक्स प्रिपेयर कर सकते हैं, ग्राफिक्स को तैयार कर सकते हैं, यानी कि option number A is the correct answer. जबकि जो फोटो एडिटिंग टूल है, जो फोटो एडिटिंग टूल है वो आपका है फोटोशॉप, यानी एडोब फोटोशॉप। तो ये आपको ध्यान रखना है। Question number next, M S Excel में फार्मूला एरर आने पर कौन सा साइन दिखाई देता है? फॉर एग्जांपल आप एम एस एक्सेल में वर्क कर रहे हैं और उसमें आप कोई फार्मूला एंटर करते हैं और आपने फार्मूला गलत एंटर कर दिया है तो उस केस में आपके सामने एक साइन दिखाई देता है उस एरर को प्रिंट करने का, तो वो आपका होता है हैज़। हैज़ का मतलब ये होता है कि जो आपने फार्मूला उसमें एंटर किया है वो गलत है, तो इसमें क्या जाएगा ऑप्शन नंबर डी। जबकि जो आपका डॉलर साइन है इसकी हेल्प से हम लोग किसी भी सेल को एब्सोल्यूट या मिक्स्ड बनाते हैं, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। Question number next, D F D का पूरा नाम क्या है? तो जो आपका डी एफ डी है इसका फुल फॉर्म होता है डेटा फ्लो डायग्राम, यानी यहाँ पर हम देखें तो डेटा फाइल डायग्राम, यानी कि option number A is the correct answer. जो आपका डी एफ डी है इसके बेसिकली चार एलिमेंट्स होते हैं, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। Question number next and that is 86, निम्न में से कौन सा डेटाबेस का उदाहरण नहीं है? M S Access, Oracle, P L S Q L या फिर एम एस एक्सेल। तो बिल्कुल सही है, जो आपका एम एस एक्सेल है ये एक डेटाबेस नहीं है। कहने का मीन्स ये है कि हम लोग इसमें डेटा, ये एक डेटाबेस, डेटाबेस नहीं, यानी कि option number D is the correct answer. तो ये आपके 25 क्वेश्चन हो गए हैं, आपके एग्जाम में इसी टाइप के क्वेश्चंस आते हैं। सो गाइस, अगर आप लोगों को इस वीडियो से कुछ नया जानने को मिला है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपके पास कोई क्वेरी है, कोई डाउट है तो आप इसे कमेंट कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। Thank you friends.